Welcome to NEXT EXAM. आज है 7 October 2024 और 7 October 2024 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस कब मनाया गया है? तो ये 6 अक्टूबर को मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। वर्ल्ड सेरेब्रल पाल्सी डे ये हर साल 6 अक्टूबर को मनाया जाता है और सेरेब्रल पाल्सी ये माइंड से रिलेटेड एक गंभीर बीमारी है और इस बीमारी के बारे में लोगों को जागरूक करने की कोशिश की जाती है इस दिन को मनाकर। तो इस गंभीर बीमारी के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 6 अक्टूबर को ये विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अक्टूबर में अभी तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, जैसे 1 अक्टूबर को बुजुर्ग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया और विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को जर्मन एकता दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया और 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। तो अक्टूबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, मैं आपको बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। अच्छा, ये सितंबर 2024 के लास्ट वीक यानी कि फोर्थ वीक का वीडियो है। सारे वीकली वीडियोस आप Fact Study चैनल पर देख सकते हो। यूट्यूब पे बस आपको Fact Study सर्च करना है और आपको सारे वीकली वीडियोस मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ जल जगार महोत्सव आयोजित किया गया? तो ये छत्तीसगढ़ में आयोजित किया गया। छत्तीसगढ़ के धमतरी में जल जगार महोत्सव आयोजित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब छत्तीसगढ़, तो ये है मैप में छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? रायपुर। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर कौन है? विष्णुदेव साय। और छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है? रामेन डेका। कौन है? रामेन डेका। अच्छा, सत्रहवें दिव्य कला मेले का उद्घाटन अभी रायपुर में किया गया था। विश्व की 10 सबसे बड़ी कोयला खदानों में 2 भारतीय खदानें शामिल हुई हैं और दोनों ही छत्तीसगढ़ की हैं, गेवरा और कुसमुंडा। रायपुर के युवा समूह ने मियावाकी पद्धति से लघु वन बनाया है। छत्तीसगढ़ में अवैध धर्मांतरण रोकने के लिए कानून लाया जाएगा।
बसवराजू एस को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का सचिव नियुक्त किया गया। रमन सिंह को छत्तीसगढ़ की विधानसभा का स्पीकर चुना गया और छत्तीसगढ़ सरकार ने मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की मेजबानी में समुद्री सैन्य अभ्यास मालाबार 2024 कहाँ आयोजित होगा? तो ये आंध्र प्रदेश में आयोजित होगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आंध्र प्रदेश में मालाबार 2024 अभ्यास आयोजित होगा, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन चंद्रबाबू नायडू। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? जस्टिस अब्दुल नजीर। कौन है? जस्टिस अब्दुल नजीर। और आपको पता है आंध्र प्रदेश भारत में सबसे बड़ा फ्रूट का प्रोड्यूसर है, यानी कि फलों का सबसे बड़ा उत्पादक आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश में कागज रहित परिषद बैठकों के लिए एक कैबिनेट प्रणाली लागू की जाएगी। आंध्र प्रदेश को सर्वाधिक अंगदान के कारण जीवनदान पुरस्कार मिला है। आंध्र प्रदेश में एनटीआर भरोसा पेंशन स्कीम लॉन्च की गई। अयन्ना पुत्रुडु चिंताकयाला आंध्र प्रदेश की विधानसभा के अध्यक्ष बने। आंध्र प्रदेश सरकार ने उच्च शिक्षा पाठ्यक्रमों में एडीएस के साथ साझेदारी की। नौसेना अभ्यास मिलन का बारहवां संस्करण विशाखापट्टनम में आयोजित किया गया। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सामाजिक सुरक्षा पेंशन को बढ़ाकर तीन हजार रुपये किया है और कृषि विपणन सुधारों में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कुंभ 2025 के लिए नए प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कुंभ 2025 के लिए ये नए प्रतीक चिन्ह का अनावरण किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विस्तारा का विलय किस एयरलाइन में होने जा रहा है? तो विस्तारा एयरलाइन अब एयर इंडिया में विलय हो जाएगी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक कार्बन ट्रेडिंग के लिए किस देश को 1600 करोड़ रुपए का भुगतान करेगी? तो वर्ल्ड बैंक कार्बन ट्रेडिंग के लिए नेपाल को 1600 करोड़ रुपए का भुगतान करेगी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब नेपाल को करेगी तो ये है मैप में नेपाल। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया। नेपाल के प्राइम मिनिस्टर कौन है? केपी शर्मा ओली। और नेपाल के प्रेसिडेंट कौन है? रामचंद्र पौडेल। अच्छा, एक चीज और याद रखना, अपने देश भारत और नेपाल के बीच सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है। कौन सी? सूर्य किरण नाम की डिफेंस एक्सरसाइज होती है।
पारंपरिक जेतिया त्योहार ये नेपाल में मनाया गया। नेपाल में भव्य समारोह के साथ 19 सितंबर को संविधान दिवस मनाया गया। अशोक राज सिगडेल ने नेपाल के सेना अध्यक्ष के रूप में शपथ ली। नेपाल 101 में सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हुआ है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है अभी के लिए। 101 में सदस्य के रूप में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में कौन सा देश शामिल हुआ? तो आंसर होगा नेपाल। अच्छा, नेपाल पर्यटन बोर्ड ने सतत पर्यटन के लिए PETA गोल्ड अवार्ड जीता। भारत और नेपाल ने मुनाल उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए समझौता किया। मिस नेपाल वर्ल्ड 2024 का खिताब आसमा कुमारी केसी ने जीता। भारत ने नेपाल की जल विद्युत परियोजना के लिए 5000 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2024 ये गुवाहाटी में आयोजित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 70 में नेशनल फिल्म अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता? तो ये जीता है मानसी पारेख ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है मानसी पारेख और इन्होंने ही 70 में नेशनल फिल्म्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री की chief of staff Sue Gray ने इस्तीफा दिया? सू ग्रे, ये हैं सू ग्रे और ये ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर कीर स्टार्मर की चीफ ऑफ स्टाफ थी, लेकिन अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये है मैप में ब्रिटेन। ब्रिटेन की कैपिटल क्या है? लंदन। ब्रिटेन की करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। और इसके प्राइम मिनिस्टर कौन है? कीर स्टार्मर। कौन है? कीर स्टार्मर। अच्छा, विश्व नेताओं का शिखर सम्मेलन 2024 ये लंदन में आयोजित हुआ। यूके की पहली महिला वित्त मंत्री राचेल रेप्स बनी। ब्रिटेन में भारतीय मूल की सांसद शिवानी राज ने भगवत गीता पर हाथ रख के शपथ ली। मिर्गी नियंत्रण के लिए दुनिया का पहला ब्रेन ट्रांसप्लांट ये ब्रिटेन में किया गया। 2023 में दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर लंदन बना है। ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री डेविड कैमरन को विदेश मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। यूके ने एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजबानी की और ब्रिटेन दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर वाल्कन 2020 बनाने की परियोजना पर काम कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे नेपाल का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो प्रकाश मान सिंह राउत को नेपाल का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रकाश मान सिंह राउत और इन्हीं को नेपाल का नया मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। अच्छा, अमित गर्ग को हैदराबाद स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी का प्रमुख नियुक्त किया गया है।
यूएस की राष्ट्रीय क्रिकेट लीग का आयुक्त हारून लोरगट को बनाया गया। जितेंद्र जे जाधव ने एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के डीजी का पदभार संभाला। केबीएस मडियन ने फेडरल बैंक के सीईओ का पदभार संभाला। इब्राहिम शेख डियोंग को जलवायु कोष का निदेशक नियुक्त किया गया। आलोक रंजन को एनसीआरबी का निदेशक नियुक्त किया गया और कलिकेश सिंह देव को एनआरएआई का अध्यक्ष चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए हैं? तो ये है मोहम्मद मुइज्जू और ये मालदीव के राष्ट्रपति हैं। ये अभी भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब मालदीव के राष्ट्रपति आए हैं तो ये है मैप में मालदीव और मालदीव का ये नक्शा है। ये छोटे-छोटे आइलैंड हैं यहाँ पे। अच्छा, मालदीव की कैपिटल क्या है? माले। मालदीव की करेंसी क्या है? मालदीवियन रुपया। और मालदीव के प्रेसिडेंट तो यही हैं मोहम्मद मुइज्जू। ये अभी भारत की यात्रा पर आए हैं। अच्छा, मालदीव ने संयुक्त राष्ट्र की हाई सीज ट्रीटी पर हस्ताक्षर किए। भारत और मालदीव ने 1000 सिविल सेवा अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए समझौता किया। मालदीव ने 26 जुलाई 2024 को अपनी आज़ादी की 59वें वर्षगांठ मनाई। मालदीव भारत के साथ हाइड्रोग्राफिक सर्वे एग्रीमेंट खत्म करेगा। भारत मालदीव में सैनिकों की जगह टेक्निकल स्टाफ भेजेगा। रिलायंस जियो ने मालदीव को high speed optical fibre cable से जोड़ने से संबंधित कार्य पूरा कर लिया है। एशिया सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन मालदीव में किया गया और कोलंबो सुरक्षा कॉन्क्लेव की 7वीं डिप्टी एनएसए बैठक ये मालदीव में आयोजित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ सशस्त्र सैन्य प्रदर्शनी आयोजित हुई? ये छत्तीसगढ़ में आयोजित हुई। सशस्त्र सैन्य प्रदर्शनी ये छत्तीसगढ़ में आयोजित हुई है। तो उस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और छत्तीसगढ़ के बारे में अभी इसी वीडियो में मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने महिला एशियाई चैंपियंस हॉकी ट्रॉफी 2024 के लोगो और शुभंकर का अनावरण किया? तो ये बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने किया। हॉकी ये है नीतीश कुमार और इन्होंने ये लोगो और शुभंकर का अनावरण किया है। महिला एशियाई चैंपियंस हॉकी ट्रॉफी 2024 के लोगो और शुभंकर का अनावरण बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 2024 के जैव विविधता के लिए मिदोरी पुरस्कार जीता है? तो ये वेरा वोरोनोवा और यसाबेल अगस्टिना इन दोनों ने जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों।
अच्छा, शाहरुख खान ने आईफा 2024 के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता और आईफा 2024 के सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार रानी मुखर्जी ने जीता। मिथुन चक्रवर्ती को दादा साहब फाल्के पुरस्कार के लिए चुना गया। ICC life time achievement award 2023 से दीपक सी मेहता को सम्मानित किया गया। प्रत्याशा रे को 2024 के एकलव्य पुरस्कार के लिए चुना गया। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा भारतीय फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट अभिनेता के पुरस्कार से चिरंजीवी कोनिडेला को सम्मानित किया गया। लापता लेडीज फिल्म सतानवे में ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामांकित हुई है और रिया सिंघा ने मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 का खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 27 साल बाद 15वीं बार ईरानी कप जीता है? तो मुंबई ने शेष भारत को हराकर 27 साल बाद 15वीं बार ईरानी कप जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि विदेश मंत्री s jaishankar एससीओ मीटिंग में शामिल होने किस देश में जाएंगे? तो ये पाकिस्तान में जाएंगे, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, ये जनवरी 2024 से जुलाई 2024 तक के Current Affairs का पीडीएफ है। इसमें 1761 क्वेश्चन है। इस पीडीएफ को आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। Telegram पे आपको NEXT EXAM सर्च करना है और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। ये वीकली वीडियोस हैं, मैंने आपको बोला है सारी वीकली वीडियोस मैं Fact Study चैनल पे अपलोड करता हूँ। तो यूट्यूब पे आप Fact Study सर्च करो और उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, वहाँ पे आपको ये सारी वीकली वीडियोस मिलती रहेंगी। अब रिवीजन के क्वेश्चन। पश्चिम बंगाल सरकार प्रतिष्ठित ट्राम सेवा बंद करेगी। Mohana Singh light combat aircraft Tejas बेड़े में पहली महिला लड़ाकू पायलट बनी है। भारत दुनिया में सबसे बड़ा प्लास्टिक प्रदूषक बनकर उभरा है। विश्व प्रतिभा रैंकिंग में स्विट्जरलैंड टॉप पर रहा है। मार्क रूटे ने नाटो के महासचिव का पदभार संभाला। अंकोर वाट सर्वाधिक फोटोजेनिक यूनेस्को विश्व धरोहर घोषित हुआ। एएफएमएस यानी कि आर्म्ड फोर्स मेडिकल सर्विस की पहली महिला महानिदेशक surgeon vice admiral Aarti Sarin बनी है। महाराष्ट्र के नासिक में 80% आरक्षण के साथ जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। बे वनलाल वन्ना को कंबोडिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। अच्छा, वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम का शुभारंभ दुबई में हुआ। भारत ने S A F F under 17 championship का खिताब जीता है। मणिपुर का एंड्रो गांव 2024 का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव बना है।
भारत में आने वाले विदेशी पर्यटकों में बांग्लादेश टॉप पर रहा है। त्रिपुरा में मेधावी छात्रों को समर्थन प्रदान करने के लिए सीएम सात योजना शुरू की गई। बायो सीएनजी प्लांट वाली भारत की पहली आधुनिक गौशाला का उद्घाटन मध्य प्रदेश में हुआ। आलोक रंजन को एनसीआरबी का निदेशक नियुक्त किया गया। आईआईटी गुवाहाटी ने विमान शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एयरबस के साथ साझेदारी की। जफर हसन को जॉर्डन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया और कुष्ठ रोग मुक्त घोषित होने वाला दुनिया का पहला देश जॉर्डन बना है। अच्छा, महाराष्ट्र सरकार ने देसी गाय को राज्य माता का दर्जा दिया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, ब्रिटेन ने चागोस द्वीप पर किस देश को संप्रभुता सौंपने का फैसला किया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और एक्स पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.